नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने YouTube channel simple way study पर स्वागत है। दोस्तों, एक नई वीडियो की शुरुआत करते हैं और इस वीडियो में हम 29 March 2024 के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs को देखेंगे। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस वीडियो का Free PDF चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ करके इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तेरहवीं हुरुन ग्लोबल रिच लिस्ट के अनुसार एशिया के सब एशिया के किस शहर में अरबपतियों की संख्या सबसे अधिक है? तो ये मुंबई में सबसे अधिक है। हुरुन इंडिया की तेरहवीं हुरुन ग्लोबल रिच लिस्ट 26 March 2024 को जारी की गई। इसके अनुसार भारत की वित्तीय राजधानी मुंबई चीन की राजधानी बीजिंग की जगह एशियाई अरबपति राजधानी के रूप में उभरी है। ठीक, तो एशिया में जो सबसे ज़्यादा अरबपति पाए जाते हैं तो वो मुंबई में पाए जाते हैं। हुरुन रिपोर्ट के मुताबिक मुंबई में अरबपतियों की संख्या छियासठ से बढ़कर के बानवे हो गई है, जबकि भारत में अरबपतियों की कुल संख्या दो सौ बहत्तर हो गई है। दुनिया के शीर्ष दस अरबपतियों में शामिल एकमात्र भारतीय मुकेश अंबानी है, जो दसवें स्थान पर हैं, जबकि इनके बाद गौतम अडानी इस सूची में पंद्रहवें स्थान पर शामिल हैं। तो इस रिपोर्ट में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो एलोन मस्क इसमें शीर्ष स्थान पर है, जिनकी संपत्ति 231 अरब डॉलर है। दूसरे स्थान पर जेफ बेजोस हैं, एक सौ पिचासी अरब डॉलर संपत्ति है। तीसरे स्थान पर बर्नार्ड अर्नोल्ट हैं, जिनकी संपत्ति 175 अरब डॉलर है। सर्वाधिक अरबपति वाले देशों की सूची में चीन 814 अरबपति के साथ शीर्ष स्थान पर है, जबकि अमेरिका 800 अरबपति के साथ दूसरे स्थान पर है। सर्वाधिक अरबपति वाले शहरों की रैंकिंग देखें तो इसमें न्यूयॉर्क पहले स्थान पर है, जिसमें 119 अरबपति हैं। दूसरे स्थान पर लंदन है, जिसमें सतानवे अरबपति हैं, और तीसरे स्थान पर मुंबई है, जिसमें बानवे अरबपति हैं। जबकि एशिया के शहरों में देखें तो मुंबई पहले स्थान पर है। ठीक है, बीजिंग चौथे स्थान पर है, इक्यानवे अरबपति हैं। शंघाई पांचवें स्थान पर है, जिसमें सतासी अरबपति हैं, जबकि भारत का दिल्ली इस सूची में नौवें स्थान पर है, जिसमें सत्तावन अरबपति शामिल हैं। तो जो हुरुन है वो क्या है? तो ये हुरुन एक शोध मीडिया और निवेश समूह है, जो शोध रिपोर्टों की एक श्रृंखला प्रकाशित करता है। और इसकी स्थापना 1999 में यूनाइटेड किंगडम में रूपर्ट होगेबर्प द्वारा की गई थी और इसका हेडक्वार्टर चीन के शंघाई में स्थित है। मार्च 2024 में कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने किसे एनडीआरएफ के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया है? तो ये पीयूष आनंद को नियुक्त किया है। कैबिनेट की नियुक्ति समिति यानी एसीसी ने 27 March 2024 को कई बड़ी महत्वपूर्ण नियुक्तियों को हरी झंडी दिखाई है। इसके तहत एनआईए, बीपीआरडी और एनडीएफ में नए महानिदेशकों की नियुक्ति की गई है। तो एनडीआरएफ के नए प्रमुख कौन बनाए गए हैं? तो पीयूष आनंद बनाए गए हैं एनडीआरएफ के नए प्रमुख। ये उत्तर प्रदेश कैडर के उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो सदानंद बसंत दाते बने हैं, जो महाराष्ट्र कैडर के 1990 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं।
पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो यानी कि बीपीआरडी के नए महानिदेशक बने हैं राजीव कुमार शर्मा, जो राजस्थान कैडर के 1990 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। एसपीजी के अतिरिक्त महानिदेशक कौन बनाए गए हैं? तो ये बनाए गए हैं एस सुरेश, ये केरल कैडर के उन्नीस सौ पचानवे बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। सीबीआई की संयुक्त निदेशक, इनको जो है एक साल का सेवा विस्तार दिया गया है। तो ये कौन है? सुप्रिया पाटिल यादव, तो इनको एक साल का सेवा विस्तार दिया गया है। ये महाराष्ट्र कैडर की 2004 बैच की आईपीएस अधिकारी हैं। तो यहाँ सीक्वेंस से ये पीयूष आनंद हो गए, ये सदानंद दांते हो गए, और ये हो गए राजीव कुमार शर्मा, ये एस सुरेश हैं और ये हैं सुप्रिया पाटिल यादव। मार्च 2024 में देश भर में इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन के लिए एचपीसीएल ने किसके साथ समझौता किया है? तो इसने टाटा के साथ समझौता किया है। देश भर में इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन स्थापित करने के लिए 27 मार्च 2024 को Tata passenger electric mobility limited यानी टीपीईएम और हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी एचपीसीएल के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इस समझौते के तहत पहले चरण में दिसंबर 2024 तक एचपीसीएल पंपों पर 5000 चार्जिंग स्टेशन लगाने का लक्ष्य रखा गया है। भारत के बढ़ते इलेक्ट्रिक कार बाजार में Tata passenger electric mobility limited की अड़सठ परसेंट की बाजार हिस्सेदारी है और जो Tata passenger electric mobility limited यानी कि टीपीईएम के पोर्टफोलियो में चार मॉडल वर्तमान में इसने लॉन्च किए हैं, जिसमें Punch EV, Tiago EV, Tigor EV और नेक्सन ईवी ये गाड़ियां हैं। दो कंपनियां सह ब्रांडेड आरएफआईडी कार्ड के माध्यम से एक सुविधाजनक भुगतान प्रणाली शुरू करने की खोज कर रही हैं। यह चार्जिंग अनुभव को परेशानी मुक्त बना देगा, क्योंकि जब चार्जिंग करेंगे तो उसका कुछ शुल्क भी लिया जाएगा, तो उसको किस तरीके से शुल्क का भुगतान किया जाए, ठीक है, और कितना शुल्क रखा जाए, तो इस चीज़ पर जो है खोज या रिसर्च चल रही है। एचपीसीएल ने अब तक 3050 ईवी चार्जिंग स्टेशन स्थापित किए हैं, जबकि टाटा मोटर्स ने हाल ही में गुरुग्राम में अपना पहला ईवी ओनली शोरूम का उद्घाटन किया था। टाटा मोटर्स एक वैश्विक वाहन निर्माता, कारों, ट्रकों, बसों और इलेक्ट्रिक वाहनों में अग्रणी कंपनी है। एचपीसीएल एक सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है जिसके तहत भारत में लगभग 21,500 पेट्रोल पंप संचालित हैं। किस भारतीय हॉकी खिलाड़ी को एफआईएच एथलीट समिति का सह अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ये पीआर श्रीजेश, ये भारतीय हॉकी टीम के गोलकीपर हैं, तो इनको नियुक्त किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने 27 मार्च 2024 को घोषणा की कि भारतीय पुरुष हॉकी टीम के गोलकीपर पीआर श्रीजेश और चिली की कैमिला कैरम को एफआईएच एथलीट समिति का सह अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। पीआर श्रीजेश को पहली बार 2017 में एफआईएच एथलीट समिति के सदस्य के रूप में चुना गया था और उन्हें पहली बार समिति का सह अध्यक्ष नियुक्त किया गया है।
एफआईएच एथलीट समिति क्या होती है? तो जो एफआईएच एथलीट समिति में पूर्व और वर्तमान हॉकी खिलाड़ियों को शामिल किया जाता है। यह जो एथलीट समिति है वो दुनिया भर में हॉकी के विकास और बेहतरी के लिए विभिन्न एफआईएच निकायों जैसे एफआईएच कार्यकारी बोर्ड, एफआईएच समितियों, सलाहकार पैनलों और अन्य निकायों को सिफारिश करती है। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ की बात करें तो इसकी स्थापना 7 जनवरी 1924 को फ्रांस के पॉल लेउटी के द्वारा की गई थी। इसका मुख्यालय लॉजेन स्विट्जरलैंड में है और इसके वर्तमान अध्यक्ष तैयब इकराम हैं। जो एफआईएच है वो पुरुष और महिला हॉकी की विश्व शासी निकाय या बॉडी है। भारत म्यांमार के साथ सीमा पर बाड़ लगाने के लिए कितने अरब डॉलर खर्च करेगा? तो भारत इसमें 3.7 बिलियन डॉलर खर्च करेगा। भारत इसमें 3.7 बिलियन डॉलर खर्च करेगा। भारत म्यांमार के साथ 1610 किलोमीटर लगभग 1000 मील लंबी खुली सीमा पर बाड़ लगाने के लिए लगभग 3.7 बिलियन डॉलर खर्च करने की योजना बना रहा है। इससे पहले सरकार ने भारत म्यांमार सीमा पर मुक्त आवाजाही व्यवस्था को समाप्त करने का निर्णय लिया था। मणिपुर के मोरे में 10 किलोमीटर की दूरी पर पहले से ही बाड़ लगा दी गई है और हाइब्रिड निगरानी प्रणाली का उपयोग करने वाली दो पायलट परियोजनाएं यहाँ पर चल रही हैं। भारत सरकार ने संपूर्ण भारत म्यांमार सीमा पर एक उन्नत स्मार्ट बाड़ प्रणाली लागू करने के लिए निविदा प्रक्रिया शुरू की है। भारत म्यांमार सीमा 1643 किलोमीटर तक चार राज्यों जिसमें मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश के साथ साझा होती है। मुक्त संचलन व्यवस्था यानी कि फ्री मूवमेंट रिजीम क्या है? तो दोनों देशों द्वारा सीमा पर रहने वाली जनजातियों को बिना वीजा की आवश्यकता के दूसरे देशों के अंदर 16 किलोमीटर की यात्रा करने की अनुमति होती है, ठीक। और एक वर्ष की वैधता के साथ सीमा पास प्रस्तुत करके सीमा पार की जा सकती है और अधिकतम दो सप्ताह तक वहां रहा जा सकता है। किसने अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी जागरूकता प्रशिक्षण यानी कि स्टार्ट स्टार्ट कार्यक्रम 2024 शुरू करने की घोषणा की है? तो ये कार्यक्रम इसरो ने शुरू करने की घोषणा की है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने घोषणा की है कि अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी जागरूकता प्रशिक्षण, जिसे शॉर्ट में स्टार्ट कार्यक्रम कहा जा रहा है, अप्रैल और मई 2024 में आयोजित इसको किया जाएगा। और प्रौद्योगिकी के स्नातक और स्नातकोत्तर छात्रों के लिए ऑनलाइन पाठ्यक्रम उपलब्ध है, ठीक है। जो अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी के बारे में सीखना चाहते हैं उनके लिए ये ऑनलाइन सामग्री उपलब्ध है। इसके अलावा इसरो का युवा विज्ञानी कार्यक्रम यानी युविका, ठीक है, तो युविका भी चल रहा है। तो इसरो ने स्कूली बच्चों में अंतरिक्ष विज्ञान प्रौद्योगिकी के बारे में जिज्ञासा और ज्ञान को बढ़ावा देने के लिए यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम यानी युविका 2024 प्रस्तुत किया। यह कार्यक्रम मई 2024 में आयोजित किया जाएगा। जो युविका कार्यक्रम है वो 2019 से लगातार आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। पहली बार ये 2019 में आयोजित किया गया था और इसमें 111 प्रतिभागियों ने भाग लिया था। दूसरी बार 2022 में एक सौ तिरपन प्रतिभागियों ने भाग लिया था। 2023 में तीन प्रतिभागियों ने भाग लिया था। ठीक है, और जो 2024 का युविका कार्यक्रम होना है उसके लिए जनवरी से फरवरी के बीच में आवेदन पंजीकरण प्रक्रिया शुरू हुई थी। ठीक है, तो इसके आवेदन हो चुके हैं और ये कार्यक्रम मई 2024 में आयोजित किया जाएगा। इसरो है वो दो स्तर पर अंतरिक्ष और विज्ञान प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में जागरूकता बढ़ाने के लिए कार्यक्रम चला रहा है। तो जो इसका स्टार्ट कार्यक्रम है वो स्नातक और स्नातकोत्तर छात्रों के लिए है, जबकि युविका कार्यक्रम जो है वो स्कूली छात्रों के लिए है और इसमें जो नौवीं कक्षा के पास आउट स्टूडेंट होते हैं वो इसमें भाग लेते हैं। खाद्य अपशिष्ट सूचकांक रिपोर्ट कौन सा संगठन जारी करता है? तो ये जारी करता है यूएनईपी। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी ने 27 मार्च 2024 को तीसरी खाद्य अपशिष्ट सूचकांक रिपोर्ट 2024 जारी की। संयुक्त राष्ट्र की इस रिपोर्ट के अनुसार दुनिया ने 2022 में दुनिया भर में उपभोक्ताओं के लिए उपलब्ध अनुमानित एक दशमलव शून्य पाँच बिलियन मीट्रिक टन या 19 परसेंट भोजन बर्बाद कर दिया। रिपोर्ट के अनुसार यह बर्बादी तब हो रही है जब दुनिया में सात सौ तिरासी मिलियन लोग भूखे रहते हैं और मानवता के एक तिहाई हिस्से को खाद्य असुरक्षा का सामना करना पड़ रहा है। खाद्य अपशिष्ट सूचकांक रिपोर्ट भोजन की बर्बादी के बारे में जागरूकता बढ़ाने और सतत विकास लक्ष्य यानी एस डी जी का टारगेट बारह दशमलव तीन, जिसका लक्ष्य 2030 तक विश्व खाद्य बर्बादी को आधा करना है, को प्राप्त करने के लिए संयुक्त राष्ट्र का एक प्रयास है। यूएनईपी ने 2011 में इसकी पहली रिपोर्ट जारी की थी और ये जो हाल ही में रिपोर्ट आई है तो इसमें मुख्य निष्कर्ष क्या रहे हैं? तो इसमें मुख्य निष्कर्ष रहे हैं कि भोजन की बर्बादी का प्रमुख स्रोत घर परिवार हैं। कुल भोजन की बर्बादी में 631 मिलियन टन के लिए जिम्मेदार घर परिवार थे। दुनिया में प्रति व्यक्ति वार्षिक भोजन की बर्बादी उन्यासी किलोग्राम है। भोजन की हानि और अपशिष्ट से उत्पन्न ग्रीन हाउस गैसें विश्व ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन का 8 से 10 परसेंट होने का अनुमान है। सबसे ज़्यादा जो भोजन की बर्बादी होती है वो कहाँ होती है? तो जो देश गर्म क्षेत्रों में स्थित हैं तो वहाँ पर जो है सर्वाधिक भोजन की बर्बादी होती है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। नैरोबी केन्या में इसका हेडक्वार्टर है और वर्तमान में निर्देशक कौन है? तो इंगर एंडरसन वर्तमान में इसके निर्देशक हैं। अब हम अन्य महत्वपूर्ण खबरें देख लेते हैं। तो इसमें पहली खबर है, भारत ने प्याज पर निर्यात प्रतिबंध अनिश्चित काल के लिए बढ़ा दिया है। ठीक है, तो भारत सरकार ने कुछ सम, पिछले कुछ समय से प्याज पर निर्यात, प्याज के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था। अब इसको अनिश्चित काल के लिए बढ़ा दिया गया है, क्योंकि जो हमारा घरेलू बाजार है उसमें प्याज की कीमतें लगातार बढ़ रही हैं, तो इसको नियंत्रित करने के लिए भारत से जो प्याज का निर्यात होता है तो उस पर जो है प्रतिबंध लगाया है। दुनिया में प्याज के सबसे बड़े निर्यातक के रूप में भारत जो है बांग्लादेश, मलेशिया, नेपाल और, और संयुक्त अरब अमीरात जैसे आयातक देशों की मांग को पूरा करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो जो भारत से प्याज निर्यात होता है वो बांग्लादेश, मलेशिया, नेपाल और यूएई को जाता है।
थाईलैंड की संसद के निचले सदन ने समलैंगिक विवाह को वैध बनाने वाले विवाह समानता विधेयक को मंजूरी दी है, ठीक है, और यह देश समलैंगिक विवाह को मंजूरी देने वाला दक्षिण पूर्व एशिया का पहला देश बन जाएगा। सत्ता विरोधी छवि वाले वासिरो दियोमाये फेय ने पहले दौर में चौवन दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत वोट के साथ सेनेगल के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है, ठीक है। तो जो सेनेगल के राष्ट्रपति बने हैं तो वो कौन बने हैं? तो बासिरो डियामो फेय। मॉर्गन स्टैनली ने वित्त वर्ष 2024-25 यानी कि फाइनेंशियल ईयर 25 के लिए भारत के जीडीपी विकास पूर्वानुमान को संशोधित कर 6.8% कर दिया है, जबकि चालू वित्त वर्ष यानी कि फाइनेंशियल ईयर 24 के लिए विकास दर के पूर्वानुमान को संशोधित कर 7.9% कर दिया है। तो 2025 के लिए 6.8% की जीडीपी ग्रोथ का अनुमान लगाया गया है, जबकि 2024 की फाइनेंशियल ईयर के लिए जो वर्तमान में चल रहा है 7.9% का अनुमान लगाया गया है। सनराइजर्स हैदराबाद ने मुंबई इंडियंस के खिलाफ आईपीएल 2024 में आईपीएल के इतिहास का सर्वाधिक स्कोर बनाया है और इन्होंने 20 ओवर के मैच में 3 विकेट गंवा करके 277 रन का टोटल बनाया है, ठीक है, और ये आईपीएल के इतिहास का अब तक का सबसे बड़ा स्कोर है। बिजली कंपनी एनटीपीसी ने कुल 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर का विदेशी मुद्रा ऋण प्राप्त करने के लिए Japan bank for international cooperation के साथ एक समझौते को अंतिम रूप दिया है, ठीक है। तो ये समझौता काफ़ी महीने पहले देखने को मिला था, अब इस समझौते पर अंतिम मंजूरी मिल गई है, ठीक है। भारत सरकार ने वित्त वर्ष 2025 की पहली छमाही में बाजार से 7.5 लाख करोड़ रुपए उधार लेने की है कि अपनी रणनीति की घोषणा की है, जिसमें उसके वार्षिक लक्ष्य का तिरपन परसेंट शामिल है। तो जो पहले छः महीने में जो भारत सरकार उधार लेगी तो वो आ, कुल जो पूरे साल में सौ परसेंट लेगी तो उसका तिरपन परसेंट ये पैसा पहले छः माह में ही उधार लेगी, ठीक है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने अडानी पावर लिमिटेड को लैंको अमरकंटक पावर लिमिटेड के पूर्ण अधिग्रहण को मंजूरी दे दी है। अडानी समूह की सहायक company Adani ports and special economic zone ने ओडिशा में स्थित गोपालपुर पोर्ट में पचानवे परसेंट नियंत्रित हिस्सेदारी हासिल की है। भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण यानी आईआरडीएआई ने वर्ष 2023-24 के लिए तीन बीमाकर्ताओं जिसमें एलआईसी, जीआईसी री और न्यू इंडिया इंश्योरेंस, ठीक है, तो इन तीनों को घरेलू प्रणालीगत महत्वपूर्ण बीमाकर्ता के रूप में नामित किया है। तो ये घरेलू प्रणालीगत महत्वपूर्ण बीमाकर्ता वे कंपनियां होती हैं कि अगर ये कंपनियां असफल होती हैं तो भारत के बीमा क्षेत्र पर बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ेगा, ठीक है।
भारतीय चुनाव आयोग सी विजिल ऐप के जरिए चुनाव प्रक्रिया पर कड़ी कड़ी नज़र रख रहा है। इस ऐप के माध्यम से नागरिक फोटो और वीडियो कैप्चर करके आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन और चुनाव व्यय की रिपोर्ट करने की अनुमति देता है। ठीक है, तो अगर आपको लग रहा है कि कहीं आचार संहिता का उल्लंघन हो रहा है तो आप इसका वीडियो या फोटोज लेकर के सी विजिल ऐप पर अपलोड कर सकते हैं और इस पर चुनाव आयोग जो है कार्रवाई करेगा। ठीक है, या फिर आपको कहीं लग रहा है कि चुनाव में मानकों से ज़्यादा व्यय हो रहा है या खर्चा किया जा रहा है तो इस चीज़ की भी रिपोर्ट आप सी विजिल ऐप के माध्यम से कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे 29 मार्च 2024 के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs. इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं अपने दोस्तों तक भी शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।